Hindi PAPER 2 का या 1 का हम इसमें ये देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है कविता, ये कविता के पंक्तियाँ है, उसे पढ़कर ये जवाब देना है। तो इसमें फर्स्ट वाला सही है। काव्यांश में चमकीली समूह का आशय क्या है? चमकीली समूह का आशय, तो ये है इसमें चम चमकीली है सुबह आज की आसमान में, यानी चमकीली जो है सुबह, चमकीली सुबह। तो अंधकार समाप्ति के बाद आशा भरी सुबह उसे कहा गया है। सफेदी कोहरे से चमकती सुबह नहीं है, सूर्य की किरणों से चमकती सुबह नहीं है, प्राप्त काल का समय नहीं है। अंधकार समाप्ति के बाद आशा भरी, एक और इसमें आशा है। कवि को विश्वास किस पर है? कवि को विश्वास है कि, तो यहाँ पर हम देखेंगे विश्वास है, तो इसका ये ऑप्शन है कि सुबह किस समय सदा सुहाना होता है, सुबह का सूर्य कष्ट दूर करता है, आज की सुबह सबसे अच्छी होगी, या फिर कल की सुबह आज से अच्छी होगी। तो उसको क्या विश्वास है कि कल की सुबह आज से अच्छी होगी। नेक्स्ट है, कुंठाव के टहनी छिन्न भिन्न होंगी, इससे क्या तात्पर्य है? निराशा दूर होगी या दुख की अनुभूति खत्म होगी या मन का दुख दूर होगा या पुरानी डाल टूट जाएँगी, तो निराशा दूर होगी। चांदनी का विशेषण क्या है? तो चटकीली है, गमकती महकती या तड़पती नहीं है, चटकीली चांदनी का विशेषण। दिल के दरवाजे खुल जाएँगे का क्या अर्थ है? उसका मतलब यह है कि दिलों में सब सबके प्रति मित्रता रहेगी। दरवाजे खुल जाएँगे मतलब सबसे सबसे दिलों में सबके प्रति मित्रता रहेंगी, दोस्ती। हृदय से हृदय मिलेंगे नहीं है, कोई बात छिपी नहीं रहेंगी नहीं है, आपस में बातें करेंगे बातें करेंगे नहीं है। कुसुम का पर्या पर्यायवाची शब्द क्या नहीं है? तो कुसुम का पर्यायवाची शब्द पुष्प है, सुमन है, प्रसून है, लेकिन कमल नहीं है। कुसुम, पुष्प, सुमन, प्रसून, लेकिन कमल नहीं है। सेकेंड क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा सस्वन वाचन का गुण है? तो दोनों है, अशुद्ध उच्चारण और उचित बल विराम दोनों। तीसरा है कि अंग्रेजी शिक्षण के संदर्भ में शिक्षण कौशल का अर्थ क्या है? ये सभी है कि शिक्षक का व्यवहार, शिक्षणिक गतिविधि, शिक्षक का कार्य।
राजा, राजभाषा का तात्पर्य क्या है? सरकारी कामकाज की भाषा। देश की संस्कृति नहीं है, देश की सर्वाधिक बोली जानी नहीं है, सरकारी कामकाज की भाषा है। फिफ्थ है, निम्न में से कौन सा अनुदेशात्मक सामग्री का मुख्य विशेषता नहीं है? तो स्थायी सीख नहीं है, बाकी समय और ऊर्जा है, राज को सहेजेंगे और अनुशासनता रोकने ये है, लेकिन जो नहीं है विशेषता वो स्थायी सीख है। सिक्स्थ है, याद आना निम्न में से कौन सा धातु रूप है? याद आना मिश्र धातु है, नाम धातु नहीं है, अनुकरणात्मक धातु नहीं है, इनमें से कोई नहीं, ये भी नहीं है, मित्र मिश्र धातु है। उसके बाद है सेवेंथ, निम्न में से कौन सा कविता शिक्षण की एक तकनीक है? तो एक और दो दोनों उच्चारण ड्रिल, समानांतर उदाहरण। एट्थ है, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित पाठ्यक्रम सहगर्मी क्रियाकलाप भाषा लिखने में सहायक कौन सा हो सकता है? तो पाठों को याद करना, परिचर्चा, घटना वर्णन, गीत नहीं है, पाठों को याद करना। ये अतिरिक्त निम्नलिखित पाठ्यक्रम सहगमी क्रियाकलाप भाषा सीखने से सहायक हो सकता है। उसके बाद नाइन्थ है कि विद्यालय आने से पूर्व बच्चे क्या करते तो अपनी भाषा में समझने और समझाने की कुशलता से लैस होते हैं, ये उसे करना है। नेक्स्ट है टेंथ, Hindi भाषा की शिक्षा का उद्देश्य क्या है? तो Hindi भाषा के शिक्षा का उद्देश्य यह है कि छात्रों में व्यावसायिक कौशल विकसित करना है। छात्रों में सामाजिक जागरूकता विकसित करना नहीं है, परीक्षा के लिए छात्रों को तैयार करना भी नहीं है और व्यवहारिक जीवन के लिए छात्रों को तैयार करना नहीं है। छात्रों में व्यवसायिक कौशल्य विकसित करना ये Hindi भाषा की शिक्षा का उद्देश्य है। इलेवेंथ है, निम्न में से किसका परीक्षण वस्तुनिष्ठ प्रश्न द्वारा किया जा सकता है? एक और दो दोनों है, याद प्रकार और मान्यता प्रकार दोनों। याद प्रकार और मान्यता प्रकार का परीक्षण वस्तुनिष्ठ प्रश्न द्वारा किया जा सकता है। ट्वेल्थ है, एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग संज्ञानात्मक विकास में सहायक है, ये उसका सही है। शिक्षकों के लिए गहन समस्या नहीं है, कक्षाई जटिलताओं को बढ़ाता है, ये भी नहीं है। किसी भी एक भाषा से निपुणता में बाधक है, ये भी नहीं है। तो संज्ञानात्मक विकास में सहायक है, ये उसे करना है। नेक्स्ट है थर्टींथ, भाषा में आकलन का प्रयोग मुख्यतः इसमें से किसके लिए होना चाहिए? तो बच्चों की भाषा प्रयोग की क्षमता के लिए होना चाहिए। उसके बाद है फोर्टीन, बहुभाषिकता बच्चे की आस्मिकता का निर्माण करती है। बहुभाषिकता क्या करती है कि बच्चे की आस्मिता, अस्मिता अस्मिता का निर्माण करती है। भाषा की कक्षा में अनेक प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न करती है, ये नहीं करना। एक अत्यंत जटिल चुनौती है जिसका समाधान संभव नहीं, ये भी नहीं है। और भाषा नीति बनाने से बहुत बड़ी बाधा है, ये भी नहीं है। फिफ्टींथ है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर लोप दोष का उच्चारण है? तो उसमें से यह है कि छात्री को छत्री कहना, इस तरह से ये
छतरी
क्षत्रिय को छत्री कहना, क्षत्रिय।
चौतरी कहना।
तो इसमें से ये जो है क्षत्रिय को क्षत्रिय कहना, ये स्वर लोप दोष लोप दोष का उच्चारण है, उसकी उदाहरण है। अमृत को अमृत कहना ये नहीं है, विजेंद्र को बरजेंद्र कहना ये भी नहीं है, स्त्रान को आसनान कहना ये भी नहीं है, क्षत्रिय को क्षत्रिय कहना ये वाला लोप दोष इज इक्वल टू लोप दोष का उच्चारण है। सिक्सटीन्थ है, Hindi भाषा का आकलन करते समय पोर्टफोलियो बच्चों के बारे में क्या बताता है? तो पोर्टफोलियो बताता है कि कमर्शियल, कमरश उनकी प्रगति किस प्रकार हो रही है ये बताता है। कर्मश वो क्या जानते हैं ये नहीं है, उनकी प्रगति में माता पिता की भूमिका कैसी ये भी नहीं है, उनकी प्रगति में शिक्षकों की भूमिका कितनी है ये भी नहीं है। तो जब भी आता है पोर्टफोलियो आकलन करते समय, Hindi भाषा का आकलन करते समय पोर्टफोलियो बच्चों में ये बताता है कि कमरश यानी उन कमरश उनकी प्रगति किस प्रकार हो रही है। सेवनटीन्थ है, वचन पठन वो जटिल अधिगम प्रक्रिया है जिसमें दृष्टि दृश्य श्रवाय सर्किट सर्किट का मस्तिष्क के अधिगम केंद्र से संबंध निहित है। ये कथन किसका है? तो ये कथन है कैरेथिन ओकरन ओकरनन का। चॉम्स्की, वाइगोत्स्की और पियाजे का नहीं है। कैथरीन ओक, ओकनर इनका है ये कि उन्होंने ये बताया है कि वचन पाठ पाठन वह जटिल अधिगम प्रक्रिया है जिसमें दृश्य श्राय सर्किट का मस्तिष्क के अधिगम केंद्र से संबंध निहित है। तो ये कथन कैथरीन ओकनर का है।
एटीन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषा या भाषाएँ एक संसाधन है। ये सही है, पहेली नहीं है, जटिल चुनौती नहीं है, कठिन समस्या नहीं है, एक संसाधन है। नाइनटीन है, भाषा हमारे या हमारी विचार प्रक्रिया को व्यवस्थित करती है। विचार प्रक्रिया करना है, वैकरिक, वैकरणिक चेतना नहीं है, सामाजिक व्यवहार नहीं है, खेल प्रक्रिया नहीं है, विचार प्रक्रिया। उसके बाद ट्वेंटी है, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का सर्वोपरि उद्देश्य क्या है? तो वह है कि निजी अनुभवों के आधार पर, इंडिविजुअल यानी इनफरादी अनुभवों के आधार पर भाषा का सर्जनशील इस्तेमाल करना। भाषा के सौंदर्य स्त्री से परिचय नहीं है, विभिन्न साहित्यिक विधियों का गहनतम ज्ञान प्राप्त करना ये नहीं है, और सरसरी तौर पर तीव्र गति से पढ़ना ये भी नहीं है। उच्च प्राथमिक स्तर, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का सर्वोपरि उद्देश्य है कि निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सर्वशील इस्तेमाल करना, सरज, सर्जनशील इस्तेमाल करना। ट्वेंटी वन है, बच्चों के लेखन का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि अच्छी हो सकती है? तो पाठ के अनुसार प्रश्न के उत्तर लिखना, ये विधि बच्चों को लेखन मूल्यांकन करने के लिए अच्छी हो सकती है। सुंदर लेखन का अभ्यास नहीं है और श्रुति लेखन भी नहीं है इसमें, अपने अनुभवों को लिखना भी नहीं है। पाठ के अनुसार प्रश्न के उत्तर लिखना ये बच्चों को लेखन का मूल्यांकन करने के लिए ये विधि अच्छी है। ट्वेंटी टू है, निम्न में से कौन सा शिक्षण व्याकरण का एक तरीका नहीं है? तो निगमनात्मक विधि ये है, अधि अधिष्ठपान विधि भी है, आस्कमिक विधि भी है, पूछताछ विधि ये नहीं होती। तो निम्न में से कौन सा शिक्षण व्याकरण की एक तरीका नहीं है? तो पूछताछ विधि नहीं है। ट्वेंटी थर्ड है कि पढ़ना के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है?
ये हम मैनेज करेंगे।
तो पूछना, पढ़ना जो है, पढ़ना के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है? तो समक्ष पाठक प्रत्येक शब्द पर ध्यान देते हैं। पढ़ना के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है पढ़ने के बारे में? तो ये नहीं है, सक्षम पाठक प्रत्यक्ष शब्द पर ध्यान देते हैं, ये सही नहीं है। बाकी ये सही है कि अक्षर की विशेष आकृति और उसकी एक खास ध्वनि होती है, ये सही है। पढ़ना उद्देश्यपूर्ण एवं चुनौतीपूर्ण हो, ये भी सही है। पठन सामग्री का बच्चों की समझ और पूर्ण पूर्वानुभव से संबंध होना चाहिए, ये भी सही है। लेकिन पढ़ने के बारे में, रीडिंग के अंदर कौन सा कथन, कथन ये उचित नहीं है कि सक्षम पाठक प्रत्येक शब्द पर ध्यान देते हैं, तो प्रत्येक शब्द पर ध्यान नहीं देते, ये पढ़ने के बारे में उचित नहीं है। नेक्स्ट है, अंग्रेज़ी भाषा शिक्षण में निगमनात्मक विधि का एक नुकसान क्या है? कि नुकसान यह है कि यह विधि सीखने वालों के बीच संवाद की क्षमता विकसित नहीं कर सकता। अंग्रेज़ी भाषा शिक्षण में निगमात्मक विधि का एक नुकसान यह है कि यह विधि सीखने वाला, जो सीखने वाला है उसके बीच संवाद की क्षमता विकसित नहीं कर सकता। बाकी यह है कि इसे लागू करने के लिए मुश्किल है, लेकिन हम इस रूप में औसत शिक्षकों को इस पद्धति का उपयोग नहीं कर सकते, ये सही है। शिक्षाधर शिक्षार्थी आसानी से व्याकरण के सवाल कोशिश नहीं कर सकते, ये भी सही है। उपरोक्त सभी ये गलत है, लेकिन ये एक नुकसान नुकसान जो है तो वो एक ही है सिर्फ़ कि ये विधि सीखने वालों के बीच संवाद की क्षमता विकसित नहीं कर सकती, याद रखना अंग्रेज़ी भाषा शिक्षण में निगमनात्मक विधि का। ट्वेंटी फाइव है कि आलम अक्सर अपनी कक्षा में प्रसंगानुसार सिनेमा एफएम की चर्चा करता है। तो इसका प्रमुख कारण क्या है? तो बड़ा कारण यह है कि वो सिनेमा और एफएम बच्चों के अनुभव संसार का महत्वपूर्ण हिस्सा है। रेडियो और ये सभी बच्चों को एफएम प्रसारित गीत पसंद होते ये नहीं है। सभी बच्चों को सिनेमा देखना बहुत पसंद है ये भी जवाब गलत है। बच्चों को संचार माध्यमों के द्वारा ही पढ़ाया जा सकता है ये भी गलत है। यह है कि सिनेमा और एफएम बच्चों के अनुभव संसार का महत्वपूर्ण हिस्सा है। नेक्स्ट वीडियो में इसका नेक्स्ट सेशन देखेंगे।